Hollywood insight Hindi पर आज हम एक्सप्लेन करेंगे 2016 में आई American thriller movie Don't Breathe. ये मूवी तीन दोस्तों के बारे में है जो एक अंधे आदमी के घर में चोरी करने घुसते हैं, लेकिन वो अंधा आदमी उनके साथ ऐसा करता है कि वो वहाँ से जिंदा निकलने के लिए तरसते हैं। उनके साथ वहाँ क्या-क्या होता है और क्या वो लोग वहाँ से जिंदा निकल पाते हैं, देखेंगे आज हम इस मूवी में। मूवी की शुरुआत में हमें तीन दोस्तों को दिखाया जाता है जो किसी घर में चोरी कर रहे होते हैं। उनके नाम एलेक्स, रॉकी और मनी होते हैं। एलेक्स के फादर एक सिक्योरिटी कंपनी में काम करते हैं, इसलिए एलेक्स अपने फादर के ऑफिस से चाबियां चुरा लेता है और फिर वो तीनों उसी के घर से चोरी करते हैं जिसकी सिक्योरिटी की जिम्मेदारी उसके फादर की कंपनी की होती है। चोरी के बाद एलेक्स उस घर की चाबियां फिर वापस अपने फादर के ऑफिस में रख देता है और दूसरी तरफ मनी चोरी का सामान बेचने आता है। फिर वो तीनों वापस मिलते हैं। मनी उन्हें एक घर का फोटो दिखाकर बताता है कि उन्हें इस बार इस घर में चोरी करनी है। उस घर में शहर से दूर एक अकेला बुढ़ा रहता है। कुछ दिन पहले एक अमीर लड़की के हाथों एक्सीडेंट में उसकी लड़की मर गई थी, तो उसे सेटलमेंट के लिए तीन लाख डॉलर मिले थे। एलेक्स इस पर मना करता है। वो कहता है कि अगर हम इतना सारा कैश चुराएंगे तो पक्का पुलिस इंक्वायरी होगी और इसमें उसके डैड फंस जाएंगे, क्योंकि उस बूढ़े आदमी के घर की सिक्योरिटी भी उसके डैड की कंपनी के अंडर आती थी। रॉकी कहती है कि अगर वो ये काम करते हैं तो उन्हें फिर दोबारा कभी भी चोरी नहीं करनी पड़ेगी, पर एलेक्स इसके लिए तैयार नहीं होता है और वो वहाँ से चला जाता है। बाद में रॉकी एलेक्स को मैसेज करती है कि वो अपनी छोटी बहन को यहाँ से बाहर निकालना चाहती है, इसलिए वो ये काम करना चाहती है। दरअसल रॉकी की मदर एक नशेड़ी औरत है और वो रॉकी के फादर के साथ नहीं रहती है, इसलिए रॉकी अपनी छोटी बहन को लेकर कैलिफोर्निया शिफ्ट होना चाहती है। रॉकी के मैसेज के बाद एलेक्स उसे मैसेज करता है कि ठीक है, हम ये काम करते हैं। फिर वो तीनों रैकी करने के लिए उस घर के पास जाते हैं। मनी बताता है कि चार ब्लॉक्स तक वहाँ कोई नहीं रहता है और वो बूढ़ा आदमी ज़्यादा बाहर भी नहीं निकलता है। तभी उनकी गाड़ी पर एक कुत्ता भौंकने लगता है और उनकी गाड़ी के सामने वो आदमी आ जाता है जिसका ये घर था। मनी बताता है कि वो पहले आर्मी में था और इराक में एक मिशन के दौरान बम फटने से वो अंधा हो गया है। फिर रात को दो बजे वो वापस उसके घर आते हैं। सबसे पहले वो कुत्ते को बेहोशी वाला बिस्कुट खिला देते हैं। फिर वो दरवाज़ा खोलने जाते हैं तो पता चलता है कि दरवाजे पर चार ताले हैं और उनके पास सिर्फ एक चाबी होती है। फिर वो दूसरा रास्ता खोजते हैं। तभी रॉकी को एक खिड़की दिखाई देती है। वो शीशा तोड़कर खिड़की से अंदर चली जाती है और अंदर जाकर पीछे का दरवाज़ा खोल देती है। फिर वो जूते उतारकर पैसे ढूंढने लगते हैं। मनी ऊपर जाता है और बूढ़े आदमी के कमरे में एक गैस छोड़ने वाला होता है। तभी वो आदमी जाग जाता है। फिर थोड़ी देर बाद वो आदमी टीवी बंद करके सो जाता है और मनी कमरे में गैस छोड़कर नीचे आ जाता है। फिर वो तीनों एक कमरे के ताले को तोड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो ताला नहीं टूटता है। तभी मनी एक पिस्टल निकाल लेता है। एलेक्स कहता है कि वो पिस्टल क्यों लेकर आया है, इसका मतलब है कि घर का मालिक अब लीगली उन पर गोली चला सकता है। फिर मनी एक शॉट फायर करके दरवाजे के लॉक को तोड़ देता है। तभी एलेक्स वहां से ये कहता हुआ चला जाता है कि वो इस सब का हिस्सा नहीं बनना चाहता है।
मनी दरवाज़ा खोलता ही है, तभी वो अंधा आदमी वहाँ आकर पूछता है कि वहाँ कौन है। मनी उस अंधे आदमी को वहीं रुकने के लिए कहता है। वो आदमी धीरे धीरे आगे बढ़ता रहता है। मनी हवा में एक फायर भी करता है, लेकिन वो आदमी धीरे से आकर मनी के हाथ पकड़ लेता है और एक हाथ से मनी की गर्दन दबाने लगता है और दूसरे हाथ से वो गन को उसकी तरफ मोड़ देता है। ये बूढ़ा आदमी असल में काफ़ी ताकतवर होता है क्योंकि वो आर्मी में पहले सर्व कर चुका होता है। फिर वो मनी से पूछता है कि वो कितने लोग हैं। मनी बताता है कि वो सिर्फ अकेला है। फिर वो अंधा आदमी मनी के सिर में गोली मार देता है। रॉकी जो थोड़ी दूरी से ये सब देख रही होती है वो कुछ भी नहीं करती है। उसे डर रहता है कि अगर उसके बारे में भी पता चल गया तो वो अंधा आदमी उसे भी मार देगा, इसलिए वो चुपचाप एक छोटे कमरे में जाकर बैठ जाती है। एलेक्स जो वापस जा रहा होता है, गन शॉट की आवाज़ सुनकर वापस आता है। तभी वो अंधा आदमी सामने से आ जाता है। एलेक्स चुपके से उससे बचकर एक साइड में हो जाता है। फिर वो बूढ़ा आदमी दरवाजे पर ताला लगा देता है और जब वो वापस लौटता है तो एक कांच का टुकड़ा उसके पैर के नीचे आ जाता है, जिससे उसे पता चल जाता है कि वो खिड़की से अंदर आया था, इसलिए वो खिड़की को भी लकड़ी से बंद कर देता है। एलेक्स भी उसी कमरे में छुप रहा होता है जिसमें वो खिड़की होती है। तभी उसे रॉकी का मैसेज आता है कि उसने मनी को मार दिया है और वो खुद छोटे कमरे में छुपी हुई है। तभी वो अंधा आदमी उसी कमरे में आ जाता है जहां रॉकी होती है। वहां एक तिजोरी होती है, वो उसे खोलकर पैसे चेक करता है। इसी बीच रॉकी तिजोरी का पासवर्ड देख लेती है। फिर वो आदमी उस कमरे में जाता है जिसका ताला उन लोगों ने सबसे पहले तोड़ा था। इसके बाद एलेक्स रॉकी के पास जाता है। रॉकी तिजोरी खोलकर सारे पैसे निकाल लेती है जिसमें लगभग 10 लाख डॉलर होते हैं। फिर वो वहां से जाने लगते हैं। एलेक्स बताता है कि वो सिर्फ Basement वाले रास्ते से ही जा सकते हैं। जैसे ही वो आगे बढ़ते हैं तभी वो अंधा आदमी उस कमरे से बाहर निकलता है। वो दोनों अपनी अपनी जगह पर रुक जाते हैं। फिर वो अंधा आदमी मनी की बॉडी को एक पॉलीथीन में डालकर घसीट कर ले जाने लगता है। तभी एलेक्स के पैर से फर्श से आवाज़ होती है। अंधा आदमी तुरंत ही चारों तरफ गन घुमाने लगता है। तभी मनी का फोन वाइब्रेट करता है। अंधा आदमी उस पर शूट कर देता है। फिर वो फोन को तोड़कर मनी को घसीट कर ले जाता है। इसी बीच रॉकी और एलेक्स Basement में चले जाते हैं। वहाँ अंधेरा रहता है। वो अपने फ़ोन की लाइट ऑन करते हैं, तभी एलेक्स का फ़ोन डेड हो जाता है। दूसरी तरफ अंधे आदमी को उनके जूते मिल जाते हैं और उसे पता चल जाता है कि वहाँ और लोग भी हैं। वो तुरंत अपनी तिजोरी चेक करता है। जब उसे वहाँ पैसे नहीं मिलते तो वो गुस्सा करने लगता है। Basement में जब एलेक्स और रॉकी दरवाज़ा ढूंढ रहे होते हैं तभी वहां अचानक से लाइट जल जाती है और उन्हें वहां एक लड़की बंधी हुई मिलती है। रॉकी बताती है कि ये वही लड़की है जिसने एक्सीडेंट में अंधे आदमी की लड़की को मारा था। उस लड़की से एक घंटी बंधी रहती है जिससे उस अंधे आदमी को भी पता चल जाता है कि वो कहाँ है। फिर रॉकी और एलेक्स उस लड़की को भी अपने साथ ले लेते हैं। थोड़ी देर बाद उन्हें दरवाज़ा मिल जाता है। एलेक्स के पास चाबियां पहले से ही होती हैं तो वो ताला खोल देते हैं, लेकिन जैसे ही वो दरवाज़ा खोलते हैं अंधा आदमी सामने खड़ा होता है और वो दरवाज़ा खुलते ही तीन चार गोलियां चला देता है। एक गोली एलेक्स को छूकर निकल जाती है, लेकिन एक गोली उस लड़की को लग जाती है जिसे वो अपने साथ ले जा रहे थे और वो वहीं मर जाती है। तभी एलेक्स और रॉकी वहां से भाग जाते हैं। जब उस अंधे आदमी को पता चलता है कि उसने किसे मारा है तो वो जोर जोर से रोने लगता है।
फिर वो उस दरवाजे को बंद कर देता है। इसी बीच एलेक्स और रॉकी ऊपर के दरवाजे से निकलने का प्लान बनाते हैं। जैसे ही वो भागते हैं, अंधा आदमी उन पर गोली चलाता है, लेकिन वो बच जाते हैं। फिर वो अंधा आदमी मेन स्विच बंद कर देता है और फिर वहाँ गपागप अंधेरा हो जाता है। वो अंधा आदमी उनकी आवाज़ सुनकर उन पर गोलियां चलाता रहता है, जिससे एलेक्स और रॉकी अलग अलग हो जाते हैं। अंधे आदमी को सब कुछ पता होता है, इसलिए वो थोड़ी देर में ही एलेक्स को पकड़ लेता है और उस पर गोली चलाता है, लेकिन उसकी गोलियां खत्म हो जाती हैं। फिर वो एलेक्स की गर्दन दबाने लगता है। एलेक्स थोड़ा जोर लगाकर उसके ऊपर एक अलमारी को गिरा देता है। फिर एलेक्स और रॉकी Basement में से बाहर आ जाते हैं। तभी वहाँ उन्हें कुत्ता बैठा मिलता है। कुत्ता उनके पीछे भागने लगता है तो वो और ऊपर जाकर एक कमरे में छिप जाते हैं और दरवाजे पर एक अलमारी लगा देते हैं। तभी अंधा आदमी अपनी गन में बुलेट भरकर ऊपर आ जाता है और फायरिंग करने लगता है। एलेक्स रॉकी को एसी वेंट से होकर जाने को कहता है और खुद दरवाजे को रोक कर रखता है, लेकिन थोड़ी देर बाद कुत्ता अंदर आ जाता है और वो एलेक्स के ऊपर झपटता है। एलेक्स उससे डरकर खिड़की से बाहर लुढ़क जाता है और नीचे वाले कमरे के ऊपर एक शीशे पर गिरकर बेहोश हो जाता है। दूसरी तरफ रॉकी आगे जाकर एक डेड एंड पर फंस जाती है। वहां से उसके पास नीचे कूदना ही एक ऑप्शन होता है। तभी कुत्ता भी उसके पीछे पीछे आ जाता है और फिर उसे नीचे कूदना ही पड़ता है। वो नीचे कूदकर बेहोश हो जाती है। उधर एलेक्स को होश आता है तो शीशा क्रैक होने लगता है, जिसकी आवाज़ से अंधा आदमी उस पर गोली चला देता है। गोली शीशे में लगती है और एलेक्स फिर से अंदर ही गिर जाता है। एलेक्स वहां से भागकर एक दूसरे कमरे में चला जाता है। वहां उसे मनी की बॉडी मिलती है। थोड़ी देर में अंधा आदमी वहां आ जाता है। वो जैसे ही अंदर घुसता है, एलेक्स उसके हाथ पर हथौड़ा मारता है, जिससे गन नीचे गिर जाती है। लेकिन अंधा आदमी उसकी गर्दन से उसे पकड़ लेता है और उसके सिर को वॉशिंग मशीन पर पटकता है। फिर उसकी गर्दन दबाकर उसे मारने लगता है और उसके मुंह पर चार पांच मुक्के लगाता है। एलेक्स इससे घायल हो जाता है और वो मनी की बॉडी पर गिर जाता है। अंधा आदमी एक कैंची उठाकर उसे ऊपर से उसके अंदर घुसेड़ देता है। दूसरी तरफ रॉकी को जैसे ही होश आता है, वो बाहर का वेंट तोड़ने की कोशिश करती है। तभी अंधा आदमी उसे पकड़कर नीचे खींच लेता है और उसे गर्दन दबाकर बेहोश कर देता है। जब रॉकी को होश आता है तो वो खुद को उसी लड़की की जगह पर बंधे हुए पाती है और अंधा आदमी उसे बताता है कि उसकी वजह से वो अपनी संतान से नहीं मिल पाया और अब उसे ही उसके लिए संतान पैदा करनी होगी। वो आगे बताता है कि जिस लड़की को उन्होंने आज़ाद किया था वो उसके बच्चे की माँ बनने वाली थी, लेकिन उनकी वजह से वो मर गई, इसलिए अब उसे उसके बच्चों की माँ बनना पड़ेगा और एक बार बच्चा पैदा होने के बाद वो उसे छोड़ देगा। फिर वो उसे बताता है कि वो एक रेपिस्ट नहीं है, वो मैनुअली सिर्फ अपना स्पर्म उसके अंदर डालेगा। फिर वो ट्यूब में अपना स्पर्म लेकर रॉकी के पास जाता है, लेकिन तभी एलेक्स वहां आकर उसके ऊपर हथौड़े से वार करता है। दरअसल जब अंधा आदमी एलेक्स पर कैंची से वार करता है तो एलेक्स मनी की बॉडी को ऊपर कर देता है और वो बच जाता है। फिर एलेक्स रॉकी को फ्री करता है और वो दोनों उस अंधे आदमी को हथकड़ी से बांधकर पैसों का बैग लेकर ऊपर आ जाते हैं। ऊपर आकर एलेक्स मेन गेट खोलता है।
तभी एक बार फिर से अंधा आदमी आकर एलेक्स पर गोली चला देता है और वो वहीं मर जाता है। लेकिन गेट खुल जाता है तो रॉकी वहाँ से भागने लगती है। तभी उसके पीछे कुत्ता लग जाता है। वो कुत्ते को ले जाकर अपनी गाड़ी में फंसा देती है और वहाँ से बैग लेकर चलने वाली होती है। तभी अंधा आदमी पीछे से आकर उसे पकड़ लेता है और फिर से उसे घसीट कर घर में ले जाकर पटक देता है। तभी वहाँ रॉकी को एलेक्स के बैग में घर के अलार्म का रिमोट मिल जाता है। वो सारे अलार्म एक साथ ऑन कर देती है, जिससे अंधे आदमी को कुछ पता नहीं चल पाता है और वो बस ऐसे ही इधर उधर गोलियां चलाता रहता है। फिर रॉकी उस पर एक रॉड से हमला करती है। फिर वो तीन चार रॉड उसके मुंह पर मारती है और वो Basement में जाकर गिर जाता है। उससे गिरते ही एक गोली भी अपने आप उसे लग जाती है। फिर रॉकी वहाँ से पैसों का बैग लेकर भाग जाती है और तभी वहाँ पुलिस भी आ जाती है। अगले सीन में हमें रॉकी और उसकी सिस्टर को एयरपोर्ट पर दिखाया जाता है। तभी टीवी पर एक न्यूज़ आती है कि एक अंधे आदमी के घर में दो चोरों ने चोरी करने की कोशिश की, लेकिन अंधे आदमी ने उन दोनों को मार गिराया और इसमें वो खुद भी जख्मी हो गया, लेकिन वो जल्दी ही ठीक हो जाएगा और उसके घर से कुछ भी चोरी नहीं हुआ है। न्यूज़ सुनने के बाद रॉकी अपनी सिस्टर के साथ कैलिफोर्निया के लिए फ़्लाइट पकड़ने चली जाती है और इसके साथ ये मूवी एंड हो जाती है। अगर आपको हमारा movie explanation अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कर देना और ऐसे ही अन्य वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।